हे दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? तो दोस्तों, The Ultimate India में आपका स्वागत है। भारत डालमिआ ग्रुप को सरकार द्वारा लाल किले की मेंटेनेंस, साफ सफाई, रेस्टोरेंट, पीने का साफ पानी, बैठने की सीट्स और साफ टॉयलेट्स पाँच साल में मुहैया करने की जिम्मेदारी दी गई है। बदले में सर्कार डालमिआ ग्रुप को 25 करोड़ रुपए और अपना विज्ञापन फोर्ट में अंदर लगाने देगी। सरकार का ये फैसला विवादों में भी घिर गया है। विरोधी सरकार के ऊपर ये इल्जाम लगा रहे हैं कि भारत की आज़ादी के प्रतीक लाल किला को सरकार अपने प्राइवेट कंपनीज को बेच रही है। तो सरकार ने अपने बचाव में कहा है कि तब क्या हुआ था जब हुमायूँ टॉम्ब को आगा खान ट्रस्ट ऑफ कल्चर को दिया गया था। लाल किला सिर्फ हमारे आज़ादी का प्रतीक ही नहीं है। 1857 के विद्रोह की शुरुआत बहादुर शाह जफर के नेतृत्व में यहाँ से ही स्टार्ट हुआ था, जिसकी वजह से पंडित जवाहरलाल नेहरू और भारत के हर प्रधानमंत्री 15 अगस्त को देश को यहाँ से ही संबोधित करते हैं और ये दिल्ली के तीन वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में से एक है। जब ऐसा देश का प्रतीक किसी प्राइवेट कंपनी के हाथों में दिया जाता है, भले ही बेसिक ज़रूरतें पूरी करने के लिए हो, पर सवाल तो उठेंगे ही। यहाँ पे डालमिया ग्रुप द्वारा ऐसे टाइल्स लगाए जाएंगे जो कि ब्लाइंड लोगों के लिए मददगार होगी। ऐसे टाइल्स आपने मेट्रो स्टेशंस और हॉस्पिटल्स में देखे होंगे, पर ये सत्ताईस हजार करोड़ की वैल्यू वाली कंपनी के लिए कोई बड़ी बात नहीं है। ना ही इसमें कोई ज़्यादा पैसा लगेगा, ना ही स्किल। पर इशू टाइल्स का नहीं है, इशू है कैसे हम अपने इतिहास को बचा के रखते हैं। क्या हम सबको अपने इतिहास का मैनेजर बनने दे सकते हैं? आप सब मॉन्यूमेंट्स को प्राइवेट हाथों में नहीं दे सकते, जहां वे अपने प्रॉफिट के लिए अपने ऐड लगाए, खुद का प्रमोशन करे और सबसे बड़ा रीज़न कि सीएसआर यूज़ होगा, साथ में पब्लिसिटी भी होगी और टैक्स भी बचेगा। अगर आपको इतिहास को बचाने के लिए ही काम करना है तो अपने ऐड या प्रमोशन की क्या ज़रूरत। और अगर आपको अपने कंपनी का ऐड या प्रमोशन करना है तो मेट्रो स्टेशन और रेलवे स्टेशन में लगे होर्डिंग्स को यूज़ कीजिए। इतिहास के धरोहर के साथ छेड़छाड़ मत कीजिए। विदेश में जितने भी कॉरपोरेट्स हेरिटेज कंजर्वेशन के लिए काम करते हैं, उनका नाम सिर्फ डॉक्यूमेंट में होता है, आर्किटेक्चर के अंदर कहीं भी उनका नाम नहीं होता है। हुमायूं टॉम्ब का कंजर्वेशन 2007 से शुरू हुआ था, पर वहाँ पे दोराबजी ग्रुप ने अपना कोई होर्डिंग या ऐड नहीं लगाया था। वो लोग अब तक 25 करोड़ रुपए खर्च कर चुके हैं। तो दोस्तों, इसमें आपको क्या लगता है, भारत डालमिआ ग्रुप को क्या ऐड लगाने की इजाज़त देनी चाहिए लाल किला के अंदर या नहीं? प्लीज़ आप कमेंट करके बताएं। इंडिया के बारे में और जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, लाइक करें इस वीडियो को, शेयर करें इस वीडियो को और कमेंट करें इस वीडियो पे। जय हिंद दोस्तों।